नमस्कार। Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
आइए इस वीडियो में हम बात करेंगे डॉपलर प्रभाव की सामान्य परिस्थितियों की। सबसे पहले परिस्थिति जो हम ले रहे हैं वो है कि जब स्रोत गतिशील है और श्रोता स्थिर है, यानी कि हमने जो घटना ली थी उसमें हमने क्या लिया था, श्रोता को, आपको श्रोता लिया था, तो आप यहाँ पर वही मानेंगे कि आप यहाँ पर कैसे हैं, स्थिर है, तथा जो स्रोत है वो क्या है, गतिशील है, यानी कि जो गाड़ी है। इतनी बात समझ में आई? तो यहाँ पर मान लीजिए ये हमें तरंग दी गई है और एस यहाँ पर क्या है, ये है स्रोत, ठीक है, और यहाँ पर एल क्या है, ये है श्रोता, यानी कि आप, ठीक है, यानी कि श्रोता है एल और स्रोत है एस। अब जो यहाँ पर तरंग आ रही है यानी कि ध्वनि तरंग, ये किससे आएगी, ये स्रोत से आएगी। मान लीजिए जो ये तरंग आपको दिख रही है इसकी जो आवृत्ति है वो है न्यू, यानी कि एक सेकंड में इसने जितने तरंग दैर्घ्य बनाए हैं वो आपको यहाँ पर दिए गए हैं, ठीक है। मान लीजिए इस तरंग की जो चाल है वो है v। क्या इतनी बात समझ में आई? तो यहाँ पर जो लैम्डा होगा, लैम्डा क्या होता है, लैम्डा मतलब तरंग दैर्घ्य, वो कितना आ जाएगा, वो आ जाएगा v अपॉन न्यू, ठीक है। तो मैं यहाँ पर इसे ब्रैकेट में लिख लेती हूँ। तो ये बात आपको ध्यान रहेगी कि तरंग दैर्घ्य होगा चाल अपॉन आवृत्ति, ठीक है। अब यहाँ पर जो स्रोत है वो गतिशील बहुत प्रकार से हो सकता है, हो सकता है आपसे दूर जा रहा हो, हो सकता है आपके पास आ रहा हो। तो यहाँ पर अब हम इन कंडीशंस को क्या करेंगे, कंसिडर करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि जब स्रोत श्रोता की तरफ आ रहा है, यानी कि हम कौन सी सिचुएशन कंसिडर कर रहे हैं, जब गाड़ी आपके निकट आ रही थी, ठीक है। तो वहां पर हम इसे रहने देते हैं। तो वहां पर अब हम इसी कंडीशन को कंसिडर करेंगे। तो क्या इतनी बात समझ में आई? तो देखिए अब यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर जैसे कि पहले जो वो था स्रोत, वो यहाँ पर था, ठीक है। अब क्योंकि यहाँ पर स्रोत क्या है, गतिशील है, और किस तरफ गतिशील है, श्रोता की तरफ। तो ये देखिए आप देख सकते हैं कि जो तरंग है वो कैसी हो गई है, श्रोता के पास आ गई है, क्योंकि यहाँ पर स्रोत क्या है, गतिशील है। मान लीजिए यहाँ पर जो स्रोत है उसकी चाल है यू एस, ठीक है। तो कुछ समय बाद जो एस है, यानी कि जो क्या थी, स्रोत की पोजीशन थी, स्थिति थी, वो क्या हो गई है अब, एस डैश हो गई है, क्योंकि यहाँ पर स्रोत गति में है, ठीक है। अब इतनी बात तो है कि जो ये तरंग की आवृत्ति है वो तो वही रहेगी, तो ये न्यू है, ठीक है। अब यहाँ पर जो इसका आपेक्षिक वेग हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, तो v तो इसका वेग था ही, अब यहाँ पर आ जाएगा माइनस यू एस, क्योंकि जो यहाँ पर स्रोत है उसका वेग कितना है, यू एस है, है ना। तो यहाँ पर यदि मैं बात करूं आभासी तरंग दैर्घ्य की, मान लीजिए आभासी तरंग दैर्घ्य को हम लेमडा डैश से प्रदर्शित करते हैं, तो ये क्या आना चाहिए, तो यहाँ पर देखिए वेग अपॉन आवृत्ति, परंतु वेग यहाँ पर कितनी हो गई है, वेग हो गई है v minus U S upon आवृत्ति। आप देख सकते हैं कि न्यू ही है, तो यहाँ पर आ जाएगा न्यू। क्या इतनी बात समझ में आई? तो ये क्या थी, ये जो थी ये थी आभासी तरंग दैर्घ्य, ठीक है। अब हम बात करेंगे आभासी आवृत्ति की। मान लीजिए आवृत्ति यहाँ पर न्यू है, तो हम आभासी आवृत्ति को किससे प्रदर्शित करें, तो मान लेते हैं इसे हम न्यू डैश कहते हैं। तो न्यू डैश क्या आना चाहिए, बता सकते हैं आप? तो देखिए क्योंकि यहाँ पर देखते हैं तरंग दैर्घ्य का जो सूत्र था वो क्या था, देखिए यहाँ पर लैम्डा बराबर v बाय न्यू, तो यहाँ से हम न्यू क्या कह सकते हैं, v अपॉन लैम्डा, ठीक है। तो v अपॉन लैम्डा। अब देखिए यहाँ पर हम क्या कहेंगे, न्यू डैश क्या आ जाएगा, न्यू डैश आ जाएगा v अपॉन लैम्डा डैश। तो जब हम यहाँ पर वैल्यूज पुट करेंगे तो क्या आएगा, देखिए v की जगह आप v लिख दीजिए अपॉन लैम्डा डैश की जगह आ जाएगा ये वाली चीज जो कि है v minus U S upon nu, ठीक है। यहाँ तक कोई कंफ्यूजन? मैं ये नॉर्मली ही करते जा रही हूँ, आई होप ये आपको काफी इजी लग रहा होगा। तो ये क्या आ जाएगा, देखिए v upon v minus U S, तो ये है ही, और जो ये न्यू है ये आ जाएगा ऊपर, तो यहाँ पर आप इसे ऐसे लिख देंगे, ये क्या आ गया, ये आ गया न्यू डैश यानी कि आभासी आवृत्ति। अब इसे हम कह देते हैं समीकरण संख्या एक।
क्या इतनी बात समझ में आई? तो इसे देखने पर क्या मालूम होगा? क्या आप मुझे बता सकते हैं कि जो न्यू डैश है और न्यू है, इनमें से कौन बड़ा है और कौन छोटा? तो आप देख सकते हैं, यहाँ पर देखिए, तो यहाँ पर जो ये रेशियो है ये v है और ये क्या है, v माइनस यू एस है, यानी कि v में से कुछ चीज माइनस हो गई, तो जो रेशियो है वो कैसा होना चाहिए, वन से बड़ा होगा, है ना। अब आपने न्यू को वन से बड़ी टर्म से मल्टीप्लाई किया, यानी कि यहाँ से हमें पता चला न्यू डैश न्यू से बड़ा होगा। इसका मतलब है कि जो आभासी आवृत्ति है उसका मान वास्तविक आवृत्ति के मान से अधिक होगा, यानी कि आपको जो ध्वनि है वो ज्यादा तेज सुनाई देगी, यानी उसकी आवाज आपको ज्यादा सुनाई देगी। ठीक है, तो ये हमने कब, ये कौन सी कंडीशन थी, जब जो स्रोत है वो श्रोता की तरफ गतिशील है। अब इसका उल्टा भी तो हो सकता है, यानी कि जब स्रोत श्रोता से दूर जा रहा हो, जो कि कब हो रहा था, जब गाड़ी आपसे दूर जा रही थी और हॉर्न बजा रही थी। तो अब हम इस केस को कंसिडर करेंगे, यानी कि है तो अभी भी आप ही स्थिर हो और स्रोत गतिशील है, परंतु अब वो आपसे दूर जा रहा है। देखिए यहाँ पर हमें कुछ नहीं करना है, जो हमने पहला केस किया है यानी कि ये वाला, इसी में हम थोड़ा सा चेंज करेंगे। आइए देखते हैं कि क्या होगा। यहाँ पर देखिए, ठीक है, इस ग्राफ को देखिए, तो अब क्या होगा, जो तरंग है इसमें क्या हुआ था, आगे को बढ़ी थी, परंतु जब हम बात कर रहे होंगे कि स्रोत श्रोता से दूर हट रहा है, तो अब ये तरंग इस तरफ आएगी, है ना, और जो वेग की दिशा है वो इस तरफ ना होकर के, यानी चाल इस तरफ ना होकर के किस तरफ होगा, इस तरफ हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ यूएस था तो इधर को हम लिख देंगे माइनस यूएस, यानी कि जो ये हमें आभासी आवृत्ति का सूत्र मिला, यानी समीकरण संख्या एक, यहाँ पर जो यूएस है, ठीक है, तो हम यूएस की जगह क्या लिखेंगे, माइनस यूएस लिखेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर जो आभासी आवृत्ति है वो क्या आ जाएगी, तो यहाँ पर आ जाएगा v अपॉन v माइनस, और यूएस की जगह आपको लिखना है माइनस यूएस, क्योंकि इस बारी स्रोत श्रोता से दूर हट रहा है। ठीक है, और यहाँ पर क्या आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा न्यू। अब ये क्या आ जाएगा सॉल्व करके, ये आ जाएगा v अपॉन v प्लस, क्योंकि माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, us इंटू न्यू, और ये क्या है, ये आ गई आभासी आवृत्ति, ये है वास्तविक आवृत्ति। इसे हम कह देते हैं समीकरण संख्या दो। ठीक है, अब हम आएँगे अगली कंडीशन पर, जहाँ पर जो स्रोत है वो स्थिर है और श्रोता गतिशील है। इसके लिए आप मान लीजिए कि आपके स्कूल में कोई फ़ंक्शन हो रहा है जिसमें कि एनुअल फ़ंक्शन मान लीजिए, ठीक है, और उसमें स्पीकर में ज़ोर ज़ोर से गाने बज रहे हैं। अब आपको कभी जहाँ पर ये फ़ंक्शन हो रहा है वहाँ पर रहना पड़ रहा है, कभी आपको किसी काम से दूर जाना पड़ रहा है, मान लीजिए आप इसे थोड़ा सा व्यवस्थित करने में अपने अध्यापकों की मदद कर रहे हैं। तो जब आप उस फ़ंक्शन से, जहाँ पर फ़ंक्शन हो रहा है, उस जगह से दूर जाते हैं या पास आते हैं तो इस तरह की घटना को हम यहाँ पर कंसिडर करेंगे, यानी कि जब स्रोत स्थिर और श्रोता गतिशील है, ठीक है? तो ये देखिए, यहाँ पर जो एस है वो स्रोत है, एल यहाँ पर क्या है, एल यहाँ पर श्रोता है, ठीक है? इस बार क्या हो रहा है, स्रोत वहीं पर है और श्रोता गतिशील है। अब यहाँ पर जो ये तरंग है इसकी हमने जो आवृत्ति मानी है वो हम न्यू ही मानेंगे और इसका जो वेग है उसे हमने माना है v। क्या इतनी बात समझ में आई? तो यहाँ पर जो तरंग दैर्घ्य होगा इस तरंग का वो क्या आएगा, लैम्डा बराबर v अपॉन न्यू आ जाएगा, ये तो आप जानते ही हैं। अब यहाँ पर भी हम और कंडीशंस लेंगे, जैसे कि जब श्रोता स्रोत की तरफ़ जा रहा है, यानी कि जो L है वो कहाँ जाएगा, स्रोत की तरफ़, यानी इस दिशा में जाएगा। तो अब हमें क्या दिखेगा, यहाँ पर हम अब एक इस तरीके से दोबारा वो बनाएँगे ग्राफ, ठीक है, देखेंगे कि यहाँ पर क्या हो रहा है। देखिए मान लीजिए ये स्रोत है, ये श्रोता था, श्रोता स्रोत की तरफ़ आया, तो मान लीजिए ये स्रोत है, ये श्रोता है। अब श्रोता जब स्रोत की तरफ़ आया तो एल डैश पर पहुँच गया और इस समय पर मान लीजिए जो इसकी चाल थी वो कितनी थी, यू नॉट थी, ठीक है। और जो ये तरंग है इसकी आवृत्ति को आप न्यू ही कहेंगे और इसका वेग या चाल को कितना कहेंगे, v। क्या इतनी बात समझ में आई? अब यदि मैं बात करूँ आभासी आवृत्ति की, ठीक है, तो यह क्या आ जाएगा, तो पहले तो आप लिखेंगे वास्तविक आवृत्ति, ठीक है, फिर आएगा प्लस। अब यहाँ पर जो श्रोता था वो यू नॉट चाल से किसकी तरफ़ आया, स्रोत की तरफ़ आया, तो यहाँ पर वास्तविक आवृत्ति में कुछ आवृत्ति क्या हो जाएगी, ऐड हो जाएगी, और कितनी हो जाएगी, तो यू नॉट जो कि है श्रोता की चाल अपॉन तरंग की तरंग दैर्घ्य जो कि कितना है, लैम्डा है, ये देखिए, ठीक है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, लैम्डा की वैल्यू रखेंगे। क्या आप मुझे बता सकते हैं कि लैम्डा की वैल्यू कितनी है? तो यहाँ से देखिए लैम्डा की वैल्यू है v बाय न्यू, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, यहाँ पर आएगा nu plus U naught upon by nu.
क्या इतनी बात समझ में आई? ये क्या है? ये आभासी आवृत्ति का सूत्र है। जब इसे हम थोड़ा सा और सॉल्व करते हैं तो हमें क्या मिलेगा? तो देखिए, यहाँ पर हमें मिल जाएगा न्यू डैश और यहाँ पर आएगा न्यू प्लस, यहाँ पर क्या आ जाएगा? यहाँ पर आ जाएगा nu into U naught upon V. ठीक है, अब यहाँ से आप देखिए कि यहाँ पर भी न्यू है और यहाँ पर भी न्यू है, तो हम क्या कर सकते हैं, हम इसे कॉमन ले सकते हैं। ठीक है, तो यहीं पर लेते हैं, कॉमन आएगा तो क्या आ जाएगा न्यू और यहाँ पर आएगा one plus U naught upon V. ठीक है, इसका जब आप एलसीएम लेंगे तो आपको क्या मिल जाएगा, आपको मिल जाएगा न्यू और यहाँ पर आ जाएगा v plus U naught upon V और ये क्या है, ये है आभासी आवृत्ति का सूत्र। तो यहाँ पर थोड़ा सा ये हम इसे हाईलाइट कर देते हैं ताकि ये थोड़ा सा कैसा लगे, साफ लगे। इसे हम कह देंगे समीकरण संख्या तीन। ठीक है, अब हम बात करेंगे ये कब हो रहा था, जब श्रोता स्रोत के तरफ जा रहा था। अब ऐसा भी तो हो सकता है कि आप उस जगह से और दूर जा रहे हैं जहां पर फंक्शन हो रहा है, वहां से दूर जा रहे हैं। और जो हमने ये देखा ही क्या था, जब आप जहां पर फंक्शन हो रहा है उसके और पास आ रहे हैं, यानी कि जहां से आवाज आ रही है गाने बजाने की, अब आप वहां से दूर जा रहे हैं, यानी कि श्रोता स्रोत से दूर जा रहा हो। तो अब इस केस में क्या होगा, इस केस में जो श्रोता है वो किस दिशा में जाएगा, वो इस दिशा में जाएगा, यानी कि जो उसकी चाल है वो अब इस दिशा में होगी, तो उसे हम अब कहेंगे माइनस you not. ठीक है, तो हमें क्या करना होगा, यहाँ पर हमें जो समीकरण तीन आपको दिख रही है इसमें जहां पर you not है वहां पर हमें क्या लिखना है, माइनस you not रखना है। तो यहाँ पर आभासी आवृत्ति क्या हो जाएगी, ये हो जाएगी न्यू, ठीक है, और यहाँ पर आएगा we, you not की जगह आपको रखना है माइनस, तो ये क्या हो जाएगा minus U naught upon V. ठीक है, और इसे हम कहेंगे समीकरण संख्या चार। क्या इतनी बात समझ में आई? तो यहाँ पर हमने दो केस देखे, एक केस जब स्रोत गतिशील था और श्रोता स्थिर, दूसरा केस जब स्रोत स्थिर था तथा श्रोता गतिशील था। अब हम बात करेंगे कि जब दोनों ही दोनों गति कर रहे हैं, यानी दोनों के दोनों गति कर रहे हैं, जैसे कि आपके पीछे से गाड़ी भी आ रही है और आप आगे को भाग भी रहे हैं, तो दोनों ही कैसे हैं, गतिशील हैं। तो यहाँ पर अब हम इस केस को देखेंगे। यहाँ पर चारों ही समीकरण लिख दी हैं, एक, दो, तीन और चार, और हमने केस लिख दिया है जब दोनों ही गति कर रहे हों, और उसमें भी हमने जो केस लिया है वो है जब श्रोता और स्रोत एक दूसरे की तरफ आते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम बात करेंगे स्रोत की। तो जो स्रोत है वो किसकी तरफ आ रहा है, श्रोता की तरफ, यानी कि समीकरण एक से हम क्या कह सकते हैं कि जो न्यू डैश है यानी कि आभासी आवृत्ति है वो कितनी आ जाएगी, V upon V minus U S into nu. ये आ जाएगी कब? जब हमने कंसिडर किया है कि स्रोत श्रोता की तरफ आ रहा है, तो हमने यहाँ पर इस समीकरण का इस्तेमाल किया है। अब हम बात करेंगे कि जब श्रोता स्रोत की तरफ आ रहा है तो उस केस में हम क्या करेंगे, तीसरी समीकरण का उपयोग करेंगे। तो यहाँ से हमें क्या मिल जाएगा, तो मान लीजिए अब जो आभासी आवृत्ति है उसे हम लिख रहे हैं न्यू डैश डैश, ठीक है। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, तो आप देखिए v प्लस यू ओ, ठीक है, जिसे मैं यू नॉट कह रही हूं वो ओ भी कह सकते हैं क्योंकि ऑब्जर्वर कह सकते हैं हम किसको, श्रोता को, ठीक है। तो यू ओ या यू नॉट अपॉन वी. अब यहाँ पर जो न्यू है, न्यू की जगह क्या आएगा, तो यहाँ पर आएगा न्यू डैश, क्योंकि स्रोत भी गतिशील था उसके कारण जो आभासी आवृत्ति आई वो न्यू डैश आई। अब इस आभासी आवृत्ति को जो श्रोता होता है वो वास्तविक आवृत्ति की तरह लेता है, तो हमें यहाँ पर ये मिल जाएगा। क्या इतनी बात समझ में आई, बताइए। अब देखिए यहाँ पे हमें क्या करना है, ये काफी सरल है। अब यहाँ पर आपको न्यू डैश की जगह, ये आपको जो दिख रहा है इसकी जगह आपको ये पूरी वैल्यू को सब्स्टिट्यूट कर देना है, तो आपको क्या मिल जाएगा, देखिए यहाँ पर आ जाएगा v plus U O upon V multiplied by क्या आ जाएगा, v upon v minus U S multiplied by nu. क्या इतनी बात समझ में आई? ठीक है, यहाँ से क्या आएगा, यहाँ से v से v कैंसिल हो जाएगा, तो हमें क्या मिल जाएगा, जो न्यू डैश डैश है, यानी कि ये क्या है, ये फाइनल आभासी आवृत्ति है, ठीक है। तो ये क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा, यहाँ पर लिख देते हैं v plus U O upon V minus U S, ठीक है, मल्टीप्लाइड बाय न्यू, जो कि है वास्तविक आवृत्ति। क्या इतनी बात समझ में आई? यहाँ पर यू ओ क्या होगा, जिस गति से श्रोता स्रोत की तरफ आ रहा है, तथा यू एस क्या होगा, तो यू एस होगा जिस गति से स्रोत श्रोता की तरफ आ रहा है। ये बताइए कि क्या आपको इतना समझ में आया, यानी कि यहाँ पर जो दोनों की ही गति है उनसे मिलाकर हमें एक सूत्र मिल जाता है। अब एक केस ये भी तो हो सकता है कि जो स्रोत है वो श्रोता की तरफ आ रहा हो मगर श्रोता स्रोत से दूर जा रहा है, यानी कि मान लीजिए आप किसी दिशा में भाग रहे हैं, ठीक है, सड़क के किनारे आप कहीं भाग रहे थे, आपको देर हो रही थी, पीछे से आई कोई गाड़ी जो हॉर्न बजा रही है, तो यहाँ पर गाड़ी है स्रोत तथा आप है श्रोता, तो गाड़ी तो आपके पास आ रही है, है ना, परंतु आप गाड़ी से दूर जा रहे हैं, तो हैं तो दोनों के दोनों गतिशील, तो वहां पर क्या होगा ये भी हम देखेंगे। एक और बात, हम जो है हम हमेशा श्रोता की जो दिशा है उसे क्या लेते हैं, धनात्मक लेते हैं, तभी यहाँ पर पॉजिटिव आया है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो स्रोत की चाल है उसके आगे नेगेटिव आया है, क्योंकि हमें क्या देखना होता है, हम देखते हैं श्रोता की दिशा। अब यहाँ पर दोनों ही कैसे थे, एक दूसरे के विपरीत थे, क्योंकि पास आ रहे थे ना, तो यदि इसकी डायरेक्शन को हमने धनात्मक लिया है तो इसे हमें ऋणात्मक लेना होगा, ठीक है, तो इसमें ये कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। चलिए अब आते हैं दूसरे केस पर जो मैंने आपको अभी बताया। तो देखिए यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर जो आभासी आवृत्ति है, तो ये देखिए जब स्रोत की दिशा को हमने कह दिया है कि माइनस, और श्रोता क्या है उससे दूर भाग रहा है, यानी कि देखिए यदि ये है एल यानी कि श्रोता तथा ये है स्रोत यानी कि एस। अब जब जो स्रोत है वो आ रहा है श्रोता की तरफ और जो श्रोता है वो जा रहा है स्रोत से दूर, तो दोनों की दिशा कैसी है, सेम है। अब यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर ये देखिए, ये दिख रहा है आपको, तो यहाँ पर इससे इस वाले केस में क्या हो रहा था, इस वाले केस में मैं यहाँ पर बना रही हूं, जो स्रोत है वो आ रहा है श्रोता की तरफ और अगर ये श्रोता है तो ये आ रहा है स्रोत की तरफ। तो यदि हमने इसे लिया, इसकी चाल को यूएस लिया है और इसकी चाल क्या हो जाएगी, माफ कीजिएगा ये है यूओ, ठीक है, यूओ लिया है और इसकी चाल यूएस हो जाएगी, क्योंकि दोनों की दिशा विपरीत है तो इसमें माइनस लगाना पड़ेगा। क्या इतनी बात समझ में आई? अब यहाँ पर देखिए इस केस में यदि ये माइनस यूएस है, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर श्रोता की जो दिशा है वो बदल गई है, तो अब ये माइनस यू नॉट हो जाएगा। यानी कि इस सूत्र में आप क्या करेंगे, इस सूत्र में आप यू नॉट यानी कि यू ओ की जगह माइनस यू ओ रखेंगे, तब हमें क्या मिलेगा, V minus U O upon V minus U S, और यहाँ पर आ जाएगा न्यू। तो क्या इतनी बात समझ में आई? तो यदि हम, अब ऐसे तो बहुत सारे केस बन सकते हैं, इसका उल्टा हो सकता है कि स्रोत दूर जा रहा है और श्रोता स्रोत की तरफ जा रहा है, तो ऐसे बहुत से केस बन सकते हैं जब हम बात करेंगे दोनों के गतिशील होने की। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि एक सामान्य समीकरण यदि हमें लिखनी हो तो वो कैसे आएगी। तो देखिए आप यहाँ पर लिखेंगे न्यू डैश डैश, ये किसके बराबर आएगा, तो v, ठीक है, अपॉन v। क्या इतनी बात समझ में आई? और यहाँ पर आएगा न्यू, ये तो आता ही आता है। अब देखिए plus U naught minus U S, हो सकता है ऊपर वाला माइनस हो जाए और ये प्लस हो जाए। तो यहाँ पर ये क्या आ गई, ये आ गई एक सामान्य समीकरण, ठीक है, जो आप कोई सा भी केस लेंगे तो आगे आगे आता जाएगा। मैं उम्मीद करती हूँ कि डॉपलर का प्रभाव आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा।